आप सभी को करवा चौथ व्रत की बहुत बहुत बधाइयाँ। राधे राधे एवरीवन। आज की वीडियो में मैं आपको करवा चौथ व्रत की पूजा के लिए जो सामग्री चाहिए वो सारी सामग्री दिखाऊंगी। सुबह करवा चौथ माता की पूजा और रात को चंद्रमा की पूजा, पति की पूजा, सारी सामग्री आज की वीडियो में आपको दिखेगी। तो देखिए सारी सामग्री की व्यवस्था मैंने कर ली है। चलिए नज़दीक से मैं आपको सारी सामग्री दिखा देती हूँ ताकि आपको सभी चीज़ें अच्छे से समझ आ जाए। तो देखिए पूजा करने के लिए सबसे पहले तो आप अपने शादी का जोड़ा पहन सकते हैं या आप अपना पीलिया ओढ़ लीजिएगा या शादी की चुनरी आपको जरूर ओढ़नी है। तो शादी की चुनरी या पीलिया आप ले लीजिए। हाथों में मेहंदी जरूर लगानी है और पूरे सोलह श्रृंगार करके हमें करवा चौथ माता का पूजन करना है। अब सामग्री देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें करवा चौथ माता का फोटो या कैलेंडर लेना है। ये आपको बाजार में बहुत आसानी से मिल जाएगा और गणेश जी का फोटो भी आपको इस कैलेंडर के अंदर ही मिलेगा, तो गणेश जी का पूजन भी आप यहीं पर कर सकते हैं। तो करवा चौथ माता का फोटो या कैलेंडर हम ले लेंगे। इसके साथ ही हमें मिट्टी का एक करवा चाहिए होगा। करवे पर इस तरह से टूटी बनी होनी चाहिए, यानी होल होना चाहिए और करवे का ढक्कन भी आपको साथ में ही लेना है। अब देखिए आप चाहें तो सजा हुआ करवा ले लीजिए या मिट्टी का सिंपल करवा भी आप ले सकते हैं। मिट्टी का एक करवा लेना होता है तो सजा हुआ ले सकते हैं या सिंपल करवा आप ले सकते हैं। मिट्टी का एक करवा लेंगे, साथ में हमें चीनी का भी एक मीठा करवा लेना होता है। ये करवा भी आपको मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाएगा। इसमें भी एक ना नल दिया हुआ होता है और इसमें खील पतासे भरे जाते हैं। ये करवा हम लेंगे। इसके साथ ही हमें कोई भी अनाज लेना है। आप गेहूं, चावल, बाजरा कोई भी अनाज ले सकते हैं। कोई भी मिठाई हम ले लेंगे। तो आप घर पर पकवान बना सकते हैं या बाजार से मंगवा सकते हैं। मिठाई नहीं है तो आप पतासे भी ले सकते हैं, यानी भोग के लिए हमें कुछ भी मीठा चाहिए होगा। पताशे का भोग बहुत शुभ होता है तो पताशे का भोग भी आप लगा सकते हैं। इसके साथ ही हमें ऋतु फल का भोग भी समर्पित करना है। सिंघाड़ा मिल जाता है, बहुत अच्छी बात है, सिंघाड़ा चढ़ाना बहुत शुभ रहता है। सिंघाड़ा ना मिले तो कोई और ऋतु फल भी आप चढ़ा सकते हैं। इसके बाद पूजा के लिए हमें एक देसी घी का दीपक चाहिए। तिलक करने के लिए रोली चाहिए होगी। थोड़े से हम चावल ले लेंगे और एक लोटा जल कहानी सुनने के लिए हम लेंगे। इसके साथ ही पूजा करने के लिए, आरती करने के लिए कपूर ले लेंगे। धूप हमें चाहिए होगी, यथासंभव हम दक्षिणा ले लेंगे। और पूजा में हमें कलावा बांधना है, जो ये करवे हैं इन पर भी कलावा यानी मोली बांधेंगे और वस्त्र स्वरूप भी मोली समर्पित करेंगे। तो मोली आप थोड़ी ज़्यादा ले लीजिएगा। तो यहाँ पर हमने मोली ले ली है। करवा चौथ माता के लिए आप लाल रंग की चुनरी ले लीजिए। अगर लाल रंग की चुनरी आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, सिर्फ आप मोली यानी कलावे को भी वस्त्र के रूप में समर्पित कर सकते हैं। और अगर आपके पास लाल चुनरी है तो लाल चुनरी ले लीजिएगा। करवा चौथ माता के लिए सोलह श्रृंगार लिए जाते हैं। हो सके तो आप सोलह श्रृंगार लीजिएगा, लेकिन अगर किसी कारण से सोलह श्रृंगार ना चढ़ा पाएं तो श्रृंगार की कम से कम दो चीजें आप जरूर जरूर चढ़ाएं, यानी कि जितना संभव हो सके उतना श्रृंगार आप करवा चौथ माता को इस पूजा में जरूर जरूर चढ़ाएं।
बायना निकालने के लिए हम करवा चौथ माता के लिए कपड़े ले लेंगे, सूट या साड़ी कोई भी आप ले सकते हैं। इसके साथ ही चंद्रमा का पूजन करने के लिए पूजा के लिए कोई भी थाली घर में नॉर्मल थाली साफ करके ले लेंगे। लेकिन पूजा के लिए जो छलनी लेंगे वो घर में जिस छलनी से आटा छानते हैं वो नहीं लेनी है, अलग से हमें पूजा की छलनी लेनी है। और अगर चंद्रमा पूजन की पिछले साल की छलनी आपके पास रखी हुई है तो आप नई छलनी ना खरीद के लाएं, उसी छलनी से आप पूजा कर सकते हैं। तो ये थाली और छलनी मैंने ले ली है। इसके साथ ही आप अपनी शादी की नथ और टीका जरूर पहनिएगा, ये सुहाग की सामग्री होती है। तो नथ, टीका और मंगलसूत्र, अगर ये चीज़ें आपके पास हैं तो आप ये जरूर जरूर पहनकर पूजा कीजिएगा, ये सुहाग की निशानियां होती हैं। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, और सोने की होना जरूरी नहीं है, आप ये आर्टिफिशियल भी ले सकते हैं। इसके साथ ही मैंने आपको बता ही दिया है, अपनी शादी की चुनरी या तो पीलिया आपको जरूर ओढ़ना है और हाथों में मेहंदी लगा के पूरे सोलह श्रृंगार करके पूजा करनी है। आप देखिए, अगर आप कलश स्थापना नहीं करते हैं तो इतनी ही सामग्री चाहिए होगी, लेकिन अगर आप कलश स्थापना करते हैं तो कलश स्थापना करने के लिए आपको तांबे या पीतल का एक लोटा चाहिए होगा। कलश के ऊपर हमें ढक्कन रखना है। कलश में डालने के लिए हमें गांठ वाली हल्दी चाहिए। गांठ वाली हल्दी ना हो तो एक चुटकी हल्दी पाउडर आप ले सकते हैं। साथ में ही हम एक सुपारी ले लेंगे, एक सिक्का ले लेंगे और कलश में सजाने के लिए हम आम के पत्ते ले लेंगे। अगर आपको आम के पत्ते ना मिले तो आप अशोका के पत्ते भी ले सकते हैं। इसके साथ ही कुछ लोग जो ये मिट्टी का करवा होता है ना, इसके नल को सीख से बंद करते हैं, यानी डाब की सीख इसमें लगाते हैं। तो आपके यहाँ पर अगर ये डाब की सात सीख ली जाती हैं तो आप ये ले लीजिएगा, नहीं ली जाती हैं तो आप इस पार्ट को स्किप कर देना। तो फ्रेंड्स, ये वो टोटल सामग्री है जो हमें करवा चौथ के व्रत पूजन के लिए चाहिए होती है। करवा चौथ का व्रत हम महिलाएं बहुत हर्षोल्लास से करती हैं, तो आप तैयारी एक दिन पहले ही कर लीजिएगा ताकि आपको पूजा में कोई हड़बड़ाहट ना हो। तो भाई मैंने तो करवा चौथ व्रत की पूरी तैयारी कर ली है, आप भी जल्दी से तैयारी कर लीजिए। और करवा चौथ व्रत की सामग्री का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, वीडियो आपके लिए थोड़ा बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। और हम महिलाएं तीज त्यौहार कैसे करते हैं ये देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। करवा चौथ की पूजा विधि, कहानी, सारे वीडियो चैनल पर आ चुके हैं, उन्हें भी आप एक बार जरूर देखना। सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। करवा चौथ माता आप सभी को अखंड सुहाग प्रदान करें, इसी कामना के साथ फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। तब तक के लिए जय करवा चौथ माता, राधे राधे।